तो दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel पे और आज हम यहाँ पर बात कर रहे हैं Alto K10 की। ये जो मॉडल है ये है VXI plus model. इसमें क्या Features, क्या Price, सभी चीज़ मैं आपको बताऊंगा, आपको कहीं और जाने की ज़रूरत नहीं। एक एक Features दिखाकर उसका रिव्यू करेंगे इस वीडियो के अंदर। भाई ये कार एक ऐसी कार है जो कि सदाबहार कार है, काफ़ी अच्छी कार है। सब जनरेशन के लोग इस कार को लेते हैं, परचेज़ करते हैं और फिर चलाते भी हैं। छोटी है लेकिन जो है दिलों पर राज करती है। अब हम थोड़े से इसकी प्रोफाइल की अगर बात करें तो कुछ इस टाइप से ये सारी प्रोफाइल हमें देखने को मिलेगी साइड से लेकर बैक तक। आप खुद ही देख लो, रेड कलर में काफ़ी अच्छा लुक यहाँ पर देखने को मिलता है। लेकिन आज की तारीख में बड़ी बड़ी कारें आने की वजह से थोड़ी इसकी मार्केट डाउन हो गई है, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर इंजन की जो प्रोफाइल है वो K10C नौ सौ अट्ठानवे सी सी वाला इंजन आता है, जो कि मैक्सिमम पावर पैंसठ पॉइंट इकहत्तर B H P power generate करता है पचपन सौ आर पी एम पर, और टॉर्क एक eighty nine N M power generate करता है पैंतीस सौ आर पी एम पर। तीन सिलेंडर इंजन इस कार के अंदर आपको मिल जाएगा। अब थोड़ा सा बात करें इस कार की हाइट के बारे में, तो हाइट इस कार की पंद्रह सौ बीस एम एम के समथिंग मिलती है, लेंथ इसकी पैंतीस सौ तीस एम एम मिलती है, विड्थ चौदह सौ नब्बे एम एम और पाँच लोगों के बैठने की सीट, पांच डोर और व्हील बेस तेईस सौ अस्सी एम एम के देखने को मिलेंगे। अब फ्रंट लुक पे सुजुकी का लोगो देखने को मिलता है, यहाँ पर आप देख लीजिए। यहाँ पर इंडिकेटर मिल जाते हैं, हेलोजन हेडलैम्प यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे, लाइटें जो हैं। तो ये कुछ ऐसी प्रोफाइल है। और यहाँ पर रेड ब्लैक का कॉम्बिनेशन काफ़ी अच्छा है। ग्राउंड क्लियरेंस इस कार के अंदर 160 mm का आपको देखने को मिलेगा। तो ये सारी प्रोफाइल है। और ये जो आप देख रहे हैं, हम थोड़ा टायर प्रोफाइल की अगर बात करें तो यहाँ पर फ्रंट में आपको डिस्क ब्रेक मिल जाते हैं और यहाँ पर व्हील कवर मिल जाते हैं, सुजुकी का लोगो मिल जाता है, तेरह इंच का व्हील साइज़ है। ऊपर की साइड में दो वाइपर आपको देखने को मिलेंगे। बहुत कारें ऐसी हैं जिसमें एक वाइपर भी मिलता है, इंडिकेटर भी मिलता है और यहाँ पर रियर व्यू मिरर मिलता है डिफरेंट यानी ब्लैक कलर में। ऊपर की साइड में एंटीना काफ़ी बड़ा मिलता है। यहीं पर कीलेस एंट्री के साथ में गेट को ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद कुछ इस टाइप से ये पूरा दिखाई देगा। यहाँ पर ये लॉक करने का, गेट को खोलने का और यहाँ से पकड़कर आ, आपको क्लोज ओपन करने का सिस्टम मिलता है। कुछ स्पेस बोतल होल्डर स्पीकर गेट पर ही मिल जाता है। आ, ये जो सीट देख रहे हैं एडजस्टेबल सीट है और यहाँ पर हेडरेस्ट जो है वो एडजस्टेबल नहीं है, सीट बेल्ट मिल जाती है। तो ये सारी प्रोफाइल कुछ इस टाइप से आपको देखने को मिलेगी। यहाँ पर तीन पैंडल मिलते हैं और यहाँ से बॉनेट को ओपन करते हैं, यहाँ से लाइटें सेट कर लेते हैं और यहाँ पर आपको ये जो डिग्गी है कहेंगे यानी कि बूट स्पेस ओपन करने का ऑप्शन और फ्यूल टैंक ओपन करने का ऑप्शन, यहाँ पर एसी बैंड की का ऑप्शन, यहाँ से लाइटों को जला सकते हैं, अंदर बैठ के देखते हैं और क्या Features मिलेंगे। यहाँ पर देखा जाए तो सुजुकी का लोगो मिलता है, एयरबैग मिलता है और डुअल टोन में पूरा स्टीयरिंग देखने को मिलेगा। और यहीं पर आपको ये वॉइस कमांड का ऑप्शन मिल जाता है, म्यूज़िक का सिस्टम, और यहाँ पर आपका वाइपर चलाने का ऑप्शन, इधर से लाइटें जलाने का ऑप्शन मिल जाता है। तो ये सारी प्रोफाइल ऐसी है। और यहाँ पर इसका जो ये कहेंगे ग्लव कंपार्टमेंट के अंदर आपको गियर शिफ्ट इंडिकेटर मिल जाता है और इसमें आपको मिल जाता है डिजिटल क्लॉक और डिजिटल ऑटोमीटर जैसे फंक्शन मिलते हैं। और यहाँ पर आपको इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर जो आप ये देख रहे हैं ये मिलता है मीटर। यहाँ पर देखेंगे दो एसी वेंट आपको मिल जाते हैं। और नीचे की साइड में अगर देखा जाए तो टच स्क्रीन सिस्टम सेवन इंच वाला मिलता है, एंड्रॉइड ऑटो एप्पल कारप्ले, तो ये है। और डुअल टोन में यहाँ पर दिया गया है, चारों इंडिकेटर एक साथ जला सकते हैं। ये पावर विंडो का ऑप्शन यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। नीचे की साइड में अगर देखा जाए तो एसी हीटर का सिस्टम यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है। नीचे आपका 12 वोल्ट का आउटलेट और यहाँ पर यूएसबी और जो है ऑक्स का सिस्टम मिलेगा, कप होल्डर, गियर लीवर कुछ इस टाइप से। यहाँ पर नीचे की साइड में, पीछे की साइड में हैंड ब्रेक और ये आपको सीट बेल्ट कनेक्ट करने का ऑप्शन, मिरर मिल जाता है। और यहीं पर जो है आपको ये आपका माइक मिल जाता है और ये लाइटें मिल जाती हैं। सनवाइज़र कुछ इस टाइप से आपको देखने को मिलेंगे और यहाँ पर हैंडल मिल जाते हैं, ये सनवाइज़र इस टाइप से। तो ये है तीन सीटों पर तो आपको हैंडल मिलते हैं पकड़ कर बैठने के लिए। मैनुअल तरीके से रियर व्यू मिरर को सेट कर सकते हैं। और हम दूसरे वाले गेट पर चलते हैं कि भाई हमें और क्या-क्या Features यहाँ पर देखने को मिलेंगे, तो वो चीज़ भी मैं आपको अभी दिखा देता हूँ। तो ये कीलेस एंट्री के साथ में गेट ओपन हो जाता है। ओपन होने के बाद सेम गेट रहता है, इसमें कोई भी चेंजेस नहीं होगा, खुद ही आप देख लीजिए, क्योंकि पावर विंडो का ऑप्शन यहाँ पर मिलता नहीं है। जब पावर विंडो के ऑप्शन मिलते हैं तभी गेट में थोड़ा बहुत चेंज दोनों गेटों में होता है। तो यहीं पर ग्लव बॉक्स आप ये जो देख रहे हैं तो कुछ इस टाइप से मिलता है और ऊपर की साइड में एयर बैग मिलेगा और यहाँ पर एसी वेंट आपको देखने को मिलेगा। सीट प्रोफाइल ऐसी है, आगे पीछे इसको कर सकते हैं, हाइट एडजस्टेबल, यहाँ पर हेडरेस्ट नहीं मिलते और ये जो है कुछ इस टाइप से सीट बेल्ट मिल जाती है। तो प्रोफाइल काफ़ी ठीक है, मेरे हिसाब से तो काफ़ी ठीक लगी। आप कमेंट करके बता सकते हैं कि आपको ये सारा सिस्टम कैसा लगा इसमें। और पीछे वाला जो डोर है इसमें आपको पावर विंडो का ऑप्शन तो नहीं मिलता भाई, और ये जो है मैनुअल तरीके से ही मिरर को अप डाउन करना पड़ेगा। और यहाँ पर स्पीकर मिल जाता, बोतल होल्डर का ऑप्शन नहीं मिलता। अब ये सीट की जो प्रोफाइल है ये बेंच टाइप सीट है, कुछ इस टाइप से इसको फोल्ड भी कर सकते हैं, यहाँ से ऑप्शन मिल जाता है। और यहाँ पर पीछे की साइड में डैशबोर्ड था और अंदर बैठ के भी देखेंगे कि अंदर बैठने के बाद कैसी फील आती है। तो यहाँ पर स्पेस अगर देखा जाए तो लेग रूम काफ़ी ठीक है, इसमें कोई कमी नहीं है। यहाँ पर हैंडल मिल जाते पकड़ कर बैठने के लिए। तो ये सारी प्रोफाइल है। यहाँ पर लाइट नहीं है तो ये जो है थोड़ी कटौती हुई है इसमें। थोड़ा सा बात कर लेते हैं सेफ्टी फीचर की, क्या सेफ्टी फीचर मिलते हैं इसके अंदर। एबीएस सिस्टम मिल जाता है, centre lock, power door lock, child safety door lock, दो एयरबैग और इसमें आपको seat belt warning, door ajar warning, adjustable सीटें हैं, क्रश सेंसर है, engine check warning, speed alert का भी ऑप्शन मिलता है। यानी कि अगर आप तेज़ स्पीड से कार को चलाते हैं तो वो चीज़ आपकी बीप बजना स्टार्ट हो जाएगी मीटर पे। तो ये सारी प्रोफाइल ऐसी मिल जाती है। अब थोड़ा सा फ्यूल टैंक के बारे में अगर इसके बात की जाए तो यहाँ पर हमें फ्यूल टैंक मिल जाता है और फ्यूल टैंक लगभग आपको 27 लीटर का मिलता है और माइलेज देती है 24 किलोमीटर पर लीटर का लगभग। ये मैं बिल्कुल नहीं बता रहा कि भाई एग्जैक्ट देती है लगभग। पीछे वाले की जो टायर की प्रोफाइल है इसमें ड्रम ब्रेक आपको देखने को मिलेंगे, डिस्क ब्रेक नहीं मिलते।
और जो कारें होती हैं उसमें मिलते ही नहीं है। और ये जो प्रोफाइल देख रहे हैं ना लाइट की, यहाँ पर इंडिकेटर, रिवर्स लाइट और यहाँ पर एक ब्रेक लाइट, Alto K10 लिखा हुआ है, सुजुकी का लोगो है। और यहाँ पर जो है ना आपको डिफॉगर मिलता है ना वाइपर मिलता है, यहाँ पर एक लाइट मिलती है। तो ये सारी प्रोफाइल ऐसी है। बूट स्पेस देखा जाए तो काफ़ी ठीक ठाक बड़ा है, क्योंकि इसमें 214 लीटर का बूट स्पेस मिल जाता है। ज़्यादा बड़ा नहीं मिलता, लेकिन कंपनी वाले बता देते हैं कि भाई ज़्यादा है, लेकिन 214 लीटर का स्पेस इसमें है। और पीछे से केबिन कुछ इस टाइप से और सीटें इस टाइप से आपको देखने को मिलेंगी। मेरे हिसाब से काफ़ी बेस्ट है। अब हम और चीज़ भी मैं आपको बता देता हूँ पीछे और क्या चीज़ मिलती है इस कार के में। इसको कर देते हैं बंद। और यहीं पर जो हमारा है ये जो पार्किंग सेंसर होता है तो वो पार्किंग सेंसर मिल जाते हैं। नीचे की प्रोफाइल कुछ इस टाइप से इसको इसकी देखने को मिलेगी। यहाँ पर साइड से प्रोफाइल ऐसी है कुछ, और रेड ब्लैक का जो कॉम्बिनेशन है काफ़ी ठीक है। स्पॉइलर इसमें ज़्यादा नहीं है, बहुत छोटा सा स्पॉइलर भी है। तो ये सारी प्रोफाइल है। और यहाँ पर मैं एक बार मैं ये वाला गेट और दिखा देता हूँ आपको। तो गेट बिल्कुल सेम है, इसमें कोई भी चेंजेस नहीं है। और ये सारी प्रोफाइल कुछ इस टाइप से आपको देखने को मिलेगी। अब सबसे मेन चीज़ इस कार के Price क्या है। Price छोटी कार है, थोड़े Price रहने वाले हैं, पर भाई ऐसा नहीं है, खूब ठीक ठाक Price है। आज की तारीख में काफ़ी महंगे Price हैं सभी कारों के। इसकी एक्स शोरूम कीमत पाँच लाख तैंतीस हज़ार है और वहीं पर ऑन रोड कीमत छः लाख तीन हज़ार रुपये के समथिंग आपको देखने को मिलेगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, सपोर्ट करें और ऐसी वीडियो आपको मिलती रहेंगी। वीडियो को लाइक ज़रूर करें।